हेलो फ्रेंट्स वेल्कम को माई चैनल आज हम आपके साथ तरोई की सबजी के रेस्पी शेयर कर रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं पांसो ग्राम हमने तरोई लिए है अच्छे से धो के छील लिया है और ऐसे पीसेज में कट कर लिया है 4 हरी मेर्च ली है बारीक कटी हुई एक चमज कटा हुआ हारादनिया है एक टमाटर है दो पिंच हेंग ली है आधा चम्मच गरम मसाला है एक तेश पत्ता का टुकड़ा है कई टुकड़ों में कर लिया है चार काली मिर्च है आधा चम्मच धनिया पाउडर आधा चम्मच हल्दी पाउडर एक चोथाई चम्मच जीरा है नमक लिया है नमक टेस्ट के नुसार ले और ये चुपम्चrator समने लिया है आम सोर पाउडर हम फैन कट जठा देंगे और जभ बाके लगवग सर्टे ग़र्ब का देल को गरम घुम्ट का हल्का सा गरम हो गया है इसे में ड्रूलें गे य misma चृम्म्च थीक गरम हो गया है अब इसमें डाल देंगे जीरा तेश पत्ता और काली मिर्च फ्लेम मेडियम रखेंगे अब इसमें हम तरोई को फ्राई कर लेंगे तरोई को डाल दिया है अब इनको फ्राई करेंगे तरोई को फ्राई कर लिया है अब इसको फ्लेट में निकाल लिया है इधर हमने वही पैन फिर चड़ा दिया है इसमें डालेंगे एक चम्मच से थोड़ा सजादा सर्सो का तेल तेल को थोड़ा सा गरम हो जाने देंगे हेंग, हरी मिर्च, साफ में डाल देंगे हर्डी पाउडर, बन्या पाउडर, फ्लेम मेडियम रखेंगे, साफ में डाल देंगे तमात्य अच्छों से भोल लेंगे मसाले पगदें अब इसी में डाल देंगे ये प्राइकी हुई तरोई अब इनको अच्छों से मसालो के तरोई को भोल लेंगे अब इसमें डाल देंगे ये नमक और दरम मसाला चला दूँ अब इस देर के लिए ढटकर पका लेंगे खोल के देखते हैं अब इसमें डाल देंगे आम चूर पाउडर के लिए और धग देंगे खोल के देखते हैं अब इसको प्लेट में निकाल दिए उपर से हराधनिया डाल देंगे उपर से हराधनिया डाल दिया है बिन प्याज सुनके बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है तरोई की इस तरह से ट्राइज जरूर करें अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना ना भूलें साथी बेल आइकन पर भी प्रेस कर दें थैंक्स फार वाचिंग बाइबाई